नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Defence Master यूट्यूब चैनल पर और एक नया आपके लिए सेशन लेकर आया हूं। और आज के इस सेशन में हम टेंथ September 2020 का The Hindu Analysis करेंगे, जो कि आपके वेरियस रिटन एग्जामिनेशन और SSB Interview दोनों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो हमेशा की तरह मैं आप सब लोगों को याद दिलाना चाहता हूं कि you are going to be selected in your next attempt, ठीक है। लेकिन इसकी कुछ कंडीशंस हैं और वो कंडीशंस क्या हैं कि आपको रेगुलर यहाँ पर हार्ड वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप रेगुलर बेसिस पे किसी चीज़ को यहाँ पर कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि आपका सफल होना जो है वो बिल्कुल निश्चित है, ठीक है। तो रेगुलर हार्ड वर्क यहाँ पर ज़रूरी है आपके लिए। तो अगर आप वो चीज़ यहाँ पर करेंगे तो डेफिनेटली अपने एग्जामिनेशन में सक्सीड होंगे। अब ये आपके ऊपर यहाँ पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा कोटेशन देखिए लिखा हुआ है कि मुस्कान और मदद ये दो ऐसे इत्र हैं, ठीक है। इत्र मतलब परफ्यूम है ना, आप ये जिसको डीओ बोलते हो, परफ्यूम बोलते हो, आप ये कह सकते हो यहाँ पर। तो मुस्कान और मदद ये दो ऐसे इत्र हैं जिन्हें जितना अधिक आप दूसरों पर छिड़केंगे उतना ही सुगंधित आप स्वयं होंगे, ठीक है। मतलब दूसरों को अगर आप मुस्कान यहाँ पर देंगे और उनकी यहाँ पर हेल्प करेंगे, ठीक है, तो जितना आपको दूसरा यहाँ पर दूसरों की जितनी आप मदद करेंगे ना, उतनी आप खुद की यहाँ पर मदद कर रहे हो, ठीक है। मतलब आप खुद ही यहाँ पर सुगंधित यहाँ पर हो रहे हो, मतलब आपका बहुत ज़्यादा यहाँ पर बेनिफिट उससे देखने को मिल रहा है, ठीक है। क्योंकि आपकी वजह से कोई खुश है, है ना, तो उस चीज़ को देखकर आपको भी खुशी होगी, है ना। आपको, आप किसी के काम यहाँ पर आ रहे हो, ठीक है, इस चीज़ को देखकर आपको भी बहुत खुशी होगी। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि मुस्कान और मदद ये दो ऐसे इत्र हैं जिन्हें जितना अधिक आप दूसरों पर छिड़केंगे उतने ही सुगंधित आप स्वयं होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। Defence Master App, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ पर वेरियस कोर्सेज आपके डिफेंस एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पर पढ़ाए जाते हैं। आप ये देख सकते हैं सारे कोर्सेज, कंप्लीट एक्सेस भी यहाँ पर आपको मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप इंडिविजुअल कोर्स यहाँ पर परचेज करना चाहते हैं तो वो भी मिलेंगे और आपको कुछ सब्जेक्ट के सेट भी वहाँ पर मिलेंगे, तो आप विजिट करके वहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके द्वारा बताए गए कोई भी यहाँ पर दूसरे एस्पिरेंट हमारे ऐप को डाउनलोड करते हैं एंड कोर्स परचेज करते हैं तो आपके नेक्स्ट परचेज में आपको उतने परसेंटेज का यहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। मान लीजिए कि टेन परसेंट का डिस्काउंट क्या यहाँ पर लिमिट है, है ना। तो अगर मान लीजिए कि कोई हमारा नाइन नाइन्टी नाइन वाला जिसमें कंप्लीट एक्सेस मिलता है तो उसको मैं आपको ninety nine point nine nine जो रहेगा वो आपको डिस्काउंट आपके नेक्स्ट परचेज में यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। कोरोना अपडेट के बारे में बात करेंगे। Two crore seventy nine lakh ninety eight thousand four hundred five total number of cases हैं और नंबर ऑफ डेथ के मामले में बात करेंगे nine lakh seven thousand zero fifty five यहाँ पर आपको टोटल नंबर ऑफ डेथ देखने को मिल रही है और two crore eighty two eighty two thousand forty four यहाँ पर जो है ये टोटल नंबर ऑफ आपको रिकवरी देखने को मिल रही है। नंबर ऑफ केसेस में अगर हम बात करेंगे, पहले नंबर पर यूएसए है, दूसरे नंबर पर इंडिया है, तीसरे नंबर पर ब्राजील, चौथे नंबर पर रशिया, पांचवें नंबर पर पेरू, ठीक है। पेरू की कैपिटल क्या बताई थी? पेरू की कैपिटल बताई थी लीमा। कोलंबिया की कैपिटल, कोलंबिया की कैपिटल बताई थी बोगोटा, ठीक है। मैक्सिको की मैक्सिको सिटी। साउथ अफ्रीका की तीन कैपिटल हैं, प्रिटोरिया, ठीक है, ब्लूमफोंटेन और उसके बाद केप टाउन। स्पेन की जो कैपिटल है ये है मैड्रिड।
ठीक है। उसके बाद अर्जेंटीना की जो कैपिटल है यह है ब्यूनस आयर्स। चिली की जो कैपिटल है यह है सेंटियागो, है ना, ये आपके प्रीवियस ईयर AFCAT एग्जामिनेशन में पूछी गई है। ईरान की कैपिटल के बारे में बात करेंगे, यह है तेहरान। यूके की बात करेंगे लंदन, फ्रांस की बात करेंगे पेरिस, ठीक है, जहाँ पर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स का यहाँ पर हेडक्वार्टर है। बांग्लादेश की बात करेंगे ढाका, यहाँ पर पहली मीटिंग हुई थी सार्क की। और सऊदी अरेबिया की बात करेंगे तो ये रियाद आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कुछ कंट्रीज़ हैं जिनके बारे में डिस्कशन कर लिया। यूएसए की वॉशिंगटन डीसी, इंडिया की न्यू दिल्ली, ब्राज़ील की ब्राज़ीलिया एंड रसिया की मॉस्को, ठीक है। तो ये सारी जो हैं ये हमारी कैपिटल यहाँ पर कवर हो गई, ठीक है। तो कैपिटल आपके एग्जामिनेशन में आती है, AFCAT एग्जामिनेशन में तो फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है, आई नेट में भी आता है और आपसे सीडीएस एग्जामिनेशन में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चलिए आगे बात करते हैं, अगला डिस्कशन यहाँ पर देखते हैं कि अगली बात यहाँ पर क्या बताई जा रही है, ठीक है। अगली बात यहाँ पर बताया जा रहा है कि टोटल नंबर ऑफ केसेस के बारे में बात करते हैं हम। टोटल नंबर ऑफ केसेस में अगर हम देखेंगे तो यूएसए जो है ये आपका पहले नंबर पर है, ठीक है। ये रैंकिंग मैंने आपको बता दी है। नंबर ऑफ डेथ में भी यूएसए पहले नंबर पर है। सेकंड नंबर पर आपको ब्राजील देखने को मिलेगा, ठीक है। थर्ड नंबर पर इंडिया, फोर्थ नंबर पर आपको यहाँ पर मैक्सिको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ डेथ के मामले में यहाँ पर रैंकिंग मैंने आपको बता दी है। टोटल नंबर ऑफ केसेस के बारे में बात करेंगे, forty four lakh sixty two thousand nine hundred sixty five यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ केसेस हैं, जिसमें seventy five thousand ninety one लोगों की यहाँ पर डेथ हो चुकी है। महाराष्ट्र नंबर ऑफ केसेस में पहले नंबर पर है, आंध्र प्रदेश दूसरे नंबर पर, तमिलनाडु तीसरे नंबर पर, कर्नाटका चौथे नंबर पर, पांचवें नंबर पर Uttar Pradesh. Number of death में भी महाराष्ट्र पहले नंबर पर चल रहा है, सेकंड नंबर पर तमिलनाडु यहाँ पर चल रहा है, थर्ड नंबर पर कर्नाटका, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम फोर्थ नंबर पर देखेंगे तो ये आपको दिल्ली देखने को मिल रहा है, और फिफ्थ नंबर पर आंध्र प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश बस दिल्ली से चार नंबर ऑफ डेथ यहाँ पर आपको पीछे देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, सावधान रहना है, क्योंकि इंडिया में जो टोटल नंबर ऑफ केसेस आए हैं लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में ये ninety five thousand five hundred twenty nine, ठीक है। मतलब अब हम यहाँ पर कुछ दिनों में आप देखोगे तो एक लाख यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ केसेस आपको एक दिन में बढ़ते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा सचेत रहना है। चलिए यहाँ पर ये वाला जो आर्टिकल है ना, ये आर्टिकल जो है ये कोरोना की वैक्सीन के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। अभी उसके ट्रायल्स जो यहाँ पर हुए हैं, ऑक्सफोर्ड वाली जो यहाँ पर वैक्सीन है, है ना, उसके ट्रायल्स यहाँ पर सही नहीं आए हैं, कुछ प्रॉब्लम्स आई हैं, तो यहाँ पर उसको रोक दिया गया है। तो वही सब चीज़ें बताई गई हैं कि कब वो मिलेगी, कैसे एक्सेसिबल यहाँ पर लोगों को होगी। तो कई बार इन सब चीज़ों के बारे में हमने डिस्कशन किया है, तो इस आर्टिकल को हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। ये वाला जो आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर टू, ये डिजिटल डिवाइड के बारे में बात करता है, ठीक है। तो ये डिजिटल डिवाइड जो आज हमारी कंट्री में है और इससे जो ई लर्निंग है, है ना, इस पर कितना इंपैक्ट यहाँ पर पड़ रहा है, इस आर्टिकल को हम यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से देखने वाले हैं। आर्टिकल नंबर थ्री, आर्टिकल नंबर फोर, ये दोनों चाइना से रिलेटेड हैं, ठीक है। तो इसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट हिस्टोरिक इवेंट हैं जिनके बारे में हमको पता होना चाहिए, और यहाँ पर हमारी डिफेंस डॉक्ट्रिन यहाँ पर क्या होनी चाहिए। तो इन दोनों आर्टिकल को हम साथ में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। इन दोनों आर्टिकल को हम साथ में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर ये वाली जो बात करी जा रही है बीटी कॉटन के बारे में बात करी जा रही है, है ना, तो इन सब चीज़ों को बात करेंगे हम, है ना। थोड़ा टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड यहाँ पर कुछ चीज़ें हमको जानने को मिलने वाली हैं।
ये वाला जो आर्टिकल है इसमें जो बात करी गई है आर्टिकल नंबर सिक्स में, इसमें ना फार्मर्स के बारे में बात करी गई है, ठीक है। फार्मर्स के बारे में क्या बात करी गई है, स्कीम्स के बारे में तो आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। जैसे पीएम किसान के बारे में बात कर लेते हैं हम, है ना, या पीएम की जो यहाँ पर, अ, किसान क्रेडिट कार्ड की योजना है, है ना, अलग-अलग तरीके की यहाँ पर जो है वो आपको स्कीम्स सरकार ने चलाई हैं जिससे यहाँ पर किसानों का भला हो, ठीक है। उसके बारे में रेगुलर बेसिस पे The Hindu में आर्टिकल वगैरह भी आते रहते हैं, हम लोग डिस्कस भी करते हैं उसको। तो यहाँ पर इस तरीके की ये स्कीम यहाँ पर चलाई गई थी। लेकिन अभी क्या हुआ कि तमिलनाडु में एक बहुत बड़ा स्कैम जो है वो पीएम किसान के तहत आपको देखने को मिला। इसका रीज़न ये है कि भाई देखिए क्या होता है कि कहीं पर ना आपने किसान की डेफिनेशन यहाँ पर दी नहीं है या कोई I card उनको प्रोवाइड नहीं किया कि आप किसान हो, है ना। तो इससे यहाँ पर क्या हुआ कि जो फंड यहाँ पर निकल कर आए वो उन लोगों को नहीं पहुँच पाए जिनको यहाँ पर पहुँचना चाहिए था, तो वो गलत जगह पर जाते हुए आपको दिखाई दिए। तो आप इससे ये कह सकते हो कि एक बहुत बड़ा स्कैम यहाँ पर निकल कर सामने आ रहा है, क्योंकि आप स्कीम्स तो निकाल रहे हो फार्मर्स के लिए, लेकिन उसको इंप्लीमेंट किसके साथ यहाँ पर करना है इसके बारे में आपको कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं मिलती है। तो ये एक रीज़न है। तो उसके लिए हमको थोड़ा सा फार्मर्स की यहाँ पर डेफिनेशन जो है वो यहाँ पर हमको बतानी पड़ेगी कि फार्मर किसको कहा जाएगा, किसके बेसिस पे यहाँ पर कहा जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर बताई गई है। ये वाला जो आर्टिकल है ना, ये इसमें ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में बात बताई गई है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है उसको मैं यहाँ पर समझा देता हूँ एक डायग्राम की हेल्प से। उसके बाद फिर इस आर्टिकल को देखते हैं कि इस आर्टिकल में यहाँ पर क्या चीज़ें बताई गई हैं। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का मतलब ये है कि आप ये मान लीजिए कि ये सेंट्रल पॉइंट है, ठीक है, ये आपका सेंट्रल पॉइंट है। तो अब ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जहां पर भी फॉलो होगी ना, सबका कनेक्शन जो है वो इसके साथ यहाँ पर होता हुआ दिखाई देगा। सबका कनेक्शन जो है वो इस तरीके से यहाँ पर होगा। अब एक्चुअली जब एक जगह से दूसरी जगह पर यहाँ पर सिग्नल ट्रांसफर होता है ना, तो वो यहाँ पर जीरो वन जीरो वन इस तरीके की फॉर्म में यहाँ पर होता है। फिर वहाँ पर क्या होता है कि वो डिसाइफर किया जाता है, उसके बाद वो उस तरीके से हमको दिख रहा है। मतलब हम यहाँ पर जो भी सिग्नल यहाँ पर भेज रहे हैं, ठीक है, उसमें यहाँ पर क्या हो रहा है कि इस फॉर्म में ही आपको वो सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं। उसके बाद आप उसको यहाँ पर पढ़ पाते हो या देख पाते हो, जो भी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। तो ये सब चीज़ें हैं और इसका जो पूरा का पूरा एक्सेस होता है, ये सेंट्रल जो यहाँ पर यूनिट होती है, इससे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ से कनेक्टेड हैं। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट एक इसमें इवेंट आपने देखा था, बहुत चर्चा में था ये, ठीक है, बिटकॉइंस, ठीक है। और आजकल बहुत सारी कंट्री में जो बिटकॉइंस है उसको लीगलाइज भी यहाँ पर कर दिया है। तो बिटकॉइंस बेसिकली क्या होता है कि पूरा का पूरा ब्लॉकचेन जो टेक्नोलॉजी है उसमें यहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसके और भी अलग-अलग यहाँ पर यूज हो सकते हैं। उसके ऊपर बहुत सारी रिसर्च वगैरह करी गई, बहुत सारे लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो रिसर्च के बेसिस पे ये एक नया आइडिया यहाँ पर निकाला जा रहा है कि भाई भारत में जो इलेक्शंस होते हैं उनको भी हम ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड यहाँ पर बना सकते हैं। मतलब लोग यहाँ पर डिजिटल तरीके से जो है वो यहाँ पर इंटरनेट वगैरह का यूज़ करके अपने वोट वगैरह दे सकें। तो जो लोग अब छुट्टी वगैरह नहीं मिल पाती है या जो हमारे फौजी भाई हैं जो बॉर्डर पे तैनात है, जो वोटिंग नहीं कर पाते हैं, वो लोग भी यहाँ पर वोट दे पाएंगे, ठीक है। इसके बारे में यहाँ पर बात करी जा रही है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट एक यहाँ पर जो बात है वो ये है कि ये जो डिजिटल डिवाइड हमारे देश में है ना, इस आर्टिकल में यही चीज़ बताई गई है। अब ये क्यों नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये है, है ना। हम यहाँ पर एजुकेटेड लोगों के बारे में बात करेंगे, लिटरेट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। हम एजुकेटेड लोगों के बारे में बात करेंगे, उनका नंबर बहुत कम है। भारत गाँव का देश है, गांव में बहुत सारी पॉपुलेशन भारत की रह रही है, उनको समझाना, उनको अवेयर करना, उनको इलेक्शन की इंपॉर्टेंस ही अभी हम अच्छी तरीके से नहीं समझा पाए हैं। तो इस तरीके की जो टेक्नोलॉजी अगर हम यूज़ करेंगे तो उसका किस तरीके से इफेक्टिव रिजल्ट निकलेगा, ये क्वेश्चन मार्क यहाँ पर लगाता हुआ आपको दिखाई देता है। तो ये चीज़ भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर इलेक्शन को बेस करने की यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वो थोड़ा सा आपको इंपॉर्टेंट चीज़ है जो थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, है ना। और उसमें यही सब चीज़ें हैं और इसके और क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, ठीक है, वो रीज़न मैं आपको यहाँ पर जो है बताऊंगा अभी, है ना। जब मैं डिजिटल डिवाइड वाला आर्टिकल पढ़ाऊंगा ना, तब आपके सारे जो दूसरे वाले पॉइंट्स हैं वो भी यहाँ पर अच्छी तरीके से कवर हो जाएंगे। कार्टून के ऊपर नजर डालेंगे, डेटा पॉइंट भी देखेंगे, क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लेकर आए हैं, ठीक है, उन सब चीज़ों को भी हम यहाँ पर अच्छी तरीके से देखने वाले हैं। तो आप ये देख सकते हैं, आप सभी को पता है कि बिहार में इलेक्शन का माहौल है और वहाँ पर नीतीश कुमार जी जो हैं वो चीफ मिनिस्टर हैं और उनकी जो पार्टी है वो है जनता दल यूनाइटेड और जेडीयू और एनडीए, not NDA, ठीक है, डिफेंस एजुकेटर हूँ तो एनडीए निकल गया है ना। <laughs> चलिए सो डीएनए के बारे में बात करते हैं, ठीक है। डी, एक मिनट, नेशनल डेमोक्रेट, नहीं सही लिखा ना, एनडीए ही तो है वो। <laughs> वही मैं सोचूं सही लिखा है। तो यहाँ पर क्या है एनडीए, एनडीए मतलब कि बीजेपी और जो उनके यहाँ पर सपोर्टिंग यहाँ पर अलायंस है, उनका जो ग्रुप है उसको हम एनडीए यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस इसको कहा जाता है। तो इनका कोलिशन है। तो सीएम जी जो यहाँ पर बात करने वाले हैं, है ना, इलेक्शन में जो वोट यहाँ पर मांगने वाले हैं वो किसके बेसिस पे बोलने वाले हैं, गुड गवर्नेंस, ठीक है। अच्छा, गुड गवर्नेंस डे कब आता है बताओ कमेंट सेक्शन में थोड़ा। गुड गवर्नेंस डे कब आता है? अटल बिहारी वाजपेयी जी के जो हम याद में यहाँ पर मनाते हैं गुड गवर्नेंस, वो किस तारीख को मनाया जाता है, थोड़ा बताइए इसका आंसर। और यहाँ पर जो है आप सभी को पता है, न्यूज़ में भी था ये, है ना, कि जो बीजेपी है उसने अपना पोस्टर कैंपेन यहाँ पर लॉन्च कर दिया सुशांत को लेकर, है ना, सुशांत सिंह राजपूत को लेकर। तो वही सुशासन एंड सुशांत, है ना, इस तरीके से यहाँ पर पूरा जो ये बिहार होने वाला है उसको जीतने की यहाँ पर प्लानिंग करी जा रही है, ठीक है। डेटा पॉइंट में बोला गया कैलकुलेटिंग रिस्क के बारे में, है ना, partying indoors in India even with mask on is a dangerously high risk activity with a 90,000 in a million 9% chance of getting infected with COVID-19, है ना, मतलब बाहर नहीं जा रहे हो आप पार्टी करने, हाँ ठीक है, वेरी गुड। 25 दिसंबर को यहाँ पर जो होता है ये हमारा गुड गवर्नेंस डे आता है, ठीक है। प्रियंका ने यहाँ पर आंसर दिया है, वेल डन, ठीक है, वेरी गुड। सो यहाँ पर क्या है कि ये पार्टी अगर आप इनसाइड भी कर रहे हो, लोगों को यहाँ पर बुलाकर बाहर नहीं जा रहे हो, ठीक है, तब भी आप यहाँ पर कह सकते हो कि आपके रिस्क इन्फेक्टेड होने की जो यहाँ पर चांसेस है ना ये बहुत ज़्यादा है। Hanging out outdoors with friends without mask is relatively less dangerous, ठीक है, ये क्या है, ये थोड़ा सा कम आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि पार्टी वगैरह में क्या है कि भाई, है ना, स्वेटिंग से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर हो सकती है, ठीक है। बिल्कुल सभी लोग यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, आर्यन, पल्लवी, सभी ने यहाँ पर 25 दिसंबर सही आंसर दिया है, ठीक है। तो वो सब चीज़ें यहाँ पर आपको बताई गई हैं। तो अब आप ये समझ सकते हो कि आपको इस टेबल को पढ़ना है, तो इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, non wearing mask, you are wearing mask, all wearing mask, तो ये अलग अलग डेटा बताए गए हैं। बस आप इन शॉर्ट इसको इस तरीके से याद रखिए कि भाई अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, तो अगर हम इंडोर पार्टी कर रहे हैं तो वो थोड़ा ज़्यादा रिस्की है, अगर हम बाहर अपने दोस्तों के साथ घूम रहे हैं, ठीक है, तो वो थोड़ा कम रिस्की है। लेकिन अगर हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं इन दोनों में से तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर हम सेफ हैं, ठीक है। तो अब जीवन आपके हाथ में, आप किस तरीके से इसको अपनाना चाहते हैं वो सब चीज़ें आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर बीटी कॉटन के बारे में बात करेंगे। बीटी कॉटन का जो यहाँ पर लॉजिक है पहले आप ये समझो, ठीक है, उसके बाद आपको ये आर्टिकल यहाँ पर समझ में आएगा। तो अब जैसे मान लीजिए, ठीक है, कि एक पेड़ है, ठीक है, एक मैंने यहाँ पर ये पेड़ बना दिया, ठीक है, प्लांट बना दिया, पौधा, ठीक है, ये पौधा यहाँ पर जो है वो आपका बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, अभी देखना अच्छा बन जाएगा ये, ठीक है। तो ये हो गया, ओहो वेरी ख़राब पौधा, ठीक है, वेरी ख़राब पौधा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ये आपने पौधा बना दिया, चलिए मान लीजिए कि एक पौधा है ये, ठीक है। अब इस पौधे में क्या है कि ये पौधा किसका है, ये कॉटन का पौधा है, ठीक है, इस तरीके से कॉटन का है, ये आपको पौधा यहाँ पर देखने को मिल गया, ठीक है भाई, पत्तियाँ बना देता हूँ। तो इस तरीके से क्या है, ये आपका कॉटन का पौधा है। अब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक बैक्टीरिया है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है बीटी, ठीक है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है बीटी। अब इसमें से क्या हुआ कि भाई मतलब इसमें से हमने कुछ यहाँ पर जो है ना चीज़ थी वो बाहर निकाली, है ना, और उस बाहर निकालने के बाद लैब वगैरह में ले जाकर उसको इसके अंदर हमने इंजेक्ट कर दिया। और इसके इंजेक्ट होने की वजह से ये जो पूरा का पूरा आपका कॉटन का यहाँ पर ये है ना ये चीज़ थी, इसने यहाँ पर क्या किया कि एक प्रोटीन जो है वो यहाँ पर इसने जनरेट किया, जिसको बोलते हैं क्राई प्रोटीन, है ना, जिसको क्या बोलते हैं, जिसको बोलते हैं क्राई प्रोटीन। अब ये क्राई प्रोटीन यहाँ पर क्या करेगा कि ये जो पौधा है यहाँ पर, ठीक है, इसको यहाँ पर क्या करने वाला है कि इसमें जो भी इंसेक्ट पेस्ट वगैरह यहाँ पर अटैक करेंगे उससे ये अपने आप को यहाँ पर बचा लेगा, तो जिससे प्रोडक्टिविटी जो है वो भी अच्छी हो जाएगी। और साथ ही साथ जो भी यहाँ पर एग्रीकल्चर के ऊपर, हाँ आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, एग्रीकल्चर के ऊपर जब आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि लाइक पैसे खर्च कर रहे हो, तो उसकी जो यहाँ पर वैल्यू होगी वो भी यहाँ पर क्या हो जाएगी, वो थोड़ी सी आपको कम देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर पॉइंट मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहता हूँ, ठीक है। आप इसको यहाँ पर कर सकते हैं कॉटन वाला, ठीक है। तो ये जब पौधा है छोटा है तब उसके बारे में यहाँ पर बात करी जा रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा समझ सकते हो कि ये ऐसा कुछ पौधा है, इसमें इंजेक्ट करने की बात करी गई है, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको, ठीक है, आप पौधा अच्छा बना लेना। तो यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट समझ में आ गया सभी को कि यहाँ पर बीटी क्या है, ये बैक्टीरिया है, उससे आपने निकाला, उसको पौधे के अंदर इंजेक्ट किया, है ना, उसके बाद उसके अंदर ये कुछ चीज़ें जो हैं वो वॉल जैसी यहाँ पर प्रोटेक्शन बन गई कि अब वो इंसेक्ट पेस्ट उसके ऊपर अगर अटैक करेंगे तो भी यहाँ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसके कुछ फायदे हैं, लेकिन नुकसान भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। और इस आर्टिकल में जो नुकसान है ना उसके बारे में बात करी गई है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बोला जा रहा है कि despite finding huge favour in India the GM crop has only, ठीक है, ब्रॉट मॉडेस्ट बेनिफिट, ठीक है। मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो आप कह सकते हैं जीएम क्रॉप की वजह से बहुत ज़्यादा यहाँ पर कोई बेनिफिट देखने को नहीं मिले। India cotton fabrics dominated the world trade, exported to many places, ठीक है, including Greece, Rome, Persia, Egypt, ठीक है, Assyria and parts of the Asia, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो पूरी की पूरी चीज़ें हैं, ठीक है, आप ये समझ सकते हैं कि इसमें हमारा जो कॉटन यहाँ पर होता था या जो कॉटन के फैब्रिक्स होते थे, ठीक है, वो यहाँ पर क्या है कि वो आप ये कह सकते हो कि बहुत जगह यहाँ पर जो है एक्सपोर्ट किया जाता था, ठीक है।
है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसमें ये जो लिखा हुआ है ना, ये मेसोपोटामियन जो आपका किंगडम है उसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, जो इराक में किंगडम था उसके बारे में ये बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि cotton fabric, uh, from around 3000 BC has been excavated from the ruins of Mohenjodaro, ठीक है। 3000 बीसी में यहाँ पर क्या किया गया था कि इसको एक्सकेवेट किया गया था मोहनजोदारो से, और आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स भी यहाँ पर मिली है मेहरगढ़ में, जो कि पाकिस्तान में यहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। दोनों चीज़ें पाकिस्तान में ही है, लेकिन ये उस टाइम पीरियड पर हमारे इंडिया का भी पार्ट था। 1947 में जो है देश हमारा दो भागों में बटा, एंड ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। Show that cotton was use in the subcontinent as far back as 5000 BC, ठीक है। और उससे ये एविडेंस यहाँ पर मिल रहे हैं कि भाई मतलब आप ये मान लीजिए कि 5000 बीसी से यहाँ पर जो है वो कॉटन वगैरह हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। वो तो 3000 बीसी में आपको मिला है, लेकिन उसके बाद आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर जो है वो यूज़ बहुत पहले से भी यहाँ पर किया जा रहा है। Much of the cotton cultivated until the twentieth century was indigenous desi variety, जिसका नाम है गॉसिपियम अर्बेरियम, ठीक है। ये नाम यहाँ पर दिया गया, उसका साइंटिफिक नेम है ना। तो उस ये जो इंडिजीनियस यहाँ पर मतलब जो देसी वैरायटी होती थी ट्वेंटियथ सेंचुरी तक हम उसको यहाँ पर यूज़ करते थे। From nineteen nineties hybrid varieties of G hirsutum, ठीक है, और यहाँ पर लिखा हुआ है जी हर्सुटम प्रमोटेड, मतलब एक नई वैरायटी जो है वो यहाँ पर आपको आती हुई दिखाई दे रही है। These hybrids can not resist a variety of local pest and require more fertilizers and pesticides. अब जब हम इसका यहाँ पर प्रयोग करने लग गए नाइनटीन नाइंटीज़ में नई वैरायटी का, तो इसकी वजह से हमको यहाँ पर क्या है कि भाई फर्टिलाइजर और जो पेस्टिसाइड्स वगैरह हैं उनकी यहाँ पर रिक्वायरमेंट जो है वो यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिली। फिर बोला जा रहा है कि cotton suffers from plenty of infestation, ठीक है, फ्रॉम मोथ पेस्ट, जो इनके पेस्ट हैं यहाँ पर ये बोला जा रहा है, जैसे ये लेपिडोपटन यहाँ पर बोला गया है, ये साइंटिफिक टर्म है इसका, such as the pink blow, uh, bollworm PBW and sap sucking, uh, hemipteran pest such as aphids and mealybugs, ठीक है। तो ये थोड़ा ये जो इनसे नुकसान यहाँ पर होते हैं ना, तो इनके नाम आपको ध्यान रखने हैं। तो ये पिंक बॉल वॉर्म जो है ये थोड़ा आप याद रखिएगा, बाकी नाम भी थोड़े से पता होने चाहिए क्योंकि डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, है ना। और ये बायोलॉजी वाला यहाँ पर टर्म है तो थोड़ा सा आप ये कह सकते हो कि उसका प्रोनाउंसिएशन जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है मेरे लिए, है ना। चलिए, with increasing pressure to buy hybrid seeds the indigenous varieties have lost out over the years, ठीक है। और इसकी वजह से क्या हुआ कि जो हमारे देसी वैरायटी थे वो यहाँ पर क्या हो गया, उनका एग्जिस्टेंस यहाँ पर समाप्त हो गया, ठीक है, वो आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिले। अब इसकी थोड़ा सा बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन मैं आपको बताता हूँ। Increasing use of synthetic pyrethroids group of man made pesticides, ठीक है, इसकी वजह से भी बहुत सारा नुकसान हुआ है, ठीक है। To control pest and the rising acreage under American long duration cotton led to the emergence of resistance pest. मतलब आप ये कह सकते हैं कि उनकी जो ड्यूरेशन है वो भी थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा है। पहले क्या होता था कि शॉर्ट उनका टाइम पीरियड होता था, ड्यूरेशन क्या होता था पूरी साइकिल को कंप्लीट करने का शॉर्ट होता था जो देसी वाला होता था। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो अमेरिकन हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं इसका जो ड्यूरेशन है ये थोड़ा लॉन्ग है, है ना। मतलब ये जो इस तरीके की फोटो में आपको देखने को मिल रहा है, इस तरीके की कंडीशन अराइव होने में टाइम लगेगा। और इसी की वजह से क्योंकि ड्यूरेशन यहाँ पर है तो रेजिस्टेंस यहाँ पर पेस्ट से बचाने के लिए हमको थोड़ा सा यहाँ पर जो है वो इन्वेस्टमेंट यहाँ पर करनी पड़ेगी, पेस्ट वगैरह हमको यहाँ पर खरीदने पड़ेंगे, ठीक है। Resistance pink and even American bollworm a minor pest in the past, ठीक है। इस तरीके से आप ये कह सकते हैं कि ये अमेरिकन बॉलवॉर्म और पिंक और इवन अमेरिकन बॉलवॉर्म जो है ये माइनर पेस्ट की तरह वहां पर प्रयोग किए जाते थे। Began increasing leading to growing use of variety of pesticide, और धीरे धीरे फिर क्या हुआ कि जो पेस्टिसाइड्स वगैरह हैं वो भी यहाँ पर उनका यूज भी बढ़ने लग गया। राइजिंग डेप्ट है ना एंड रिड्यूसिंग यील्ड है ना, coupled with increasing insect resistance worsen the plight of the cotton farmers, ठीक है। और इसकी वजह से आप ये कह सकते हो कि इनकी उपज भी कम हो गई क्योंकि पेस्ट के यहाँ पर अटैक होते थे, अगर उसको कंट्रोल नहीं कर पाओगे, जिसके लिए आपको बहुत सारा पैसा यहाँ पर चाहिए, है ना, तो आप ये कह सकते हो कि जो कॉटन की यहाँ पर खेती होती है, है ना, फार्मर्स के लिए वो यहाँ पर बिल्कुल खराब हो गई, मतलब बहुत महंगी पड़ने लग गई उनको। It was in this setting that BT cotton was introduced in India in 2002, और इसकी वजह से फिर यहाँ पर बीटी कॉटन जो है इसको इंट्रोड्यूस यहाँ पर किया गया। Total insecticide expenditure per hectare reduced in 2006, ठीक है, 2006 में इसको यहाँ पर रिड्यूस कर दिया गया था। Lepidopteran spraying expenditure continue to fall until 2011, 2011 तक जो है वो यहाँ पर ये भी इसका जो एक्सपेंडिचर था ये भी यहाँ पर रुका। एबीडब्ल्यू अमेरिकन बॉलवॉर्म, ठीक है, feeds on different plant, does not appear to have developed a resistance to BT, जो यहाँ पर इसका फुल फॉर्म है बैसिलस थुरिंजिनेसिस, ठीक है, ये इसका पूरा नाम है। तो इसके लिए यहाँ पर ये, अ, रेजिस्टेंस जो है उसने does not appear to have developed a resistance to BT. और पीडब्ल्यूडी जो मतलब पिंक बॉलवॉर्म है डेवलप्ड रेजिस्टेंस बाई 2009 इन इंडिया, उसके टाइम पीरियड पर ये रेजिस्टेंस आपको देखने को मिला। साथ ही साथ बोला जा रहा है कि in a few years the situation was dreadful, और उसके बाद यहाँ पर सिचुएशन जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर समाप्त हो गई, है ना, मतलब उसकी कंडीशन जो है वो खराब हो गई। Bollworm spraying begin to climb again, है ना, उसकी जो स्प्रेइंग है वो वापस यहाँ पर स्टार्ट हो गई। By 2018 farmers were spending an average 23.58, ठीक है, per hectare on insecticide, 37% more than the pre BT level. मतलब बीटी के बाद आप ये कह सकते हैं कि जो यहाँ पर पहले एक्सपेंडिचर होता था उनका, है ना, इंसेक्टिसाइड के ऊपर, वो भी यहाँ पर आपको इंक्रीज होता हुआ दिखाई दिया। मतलब इससे भी यहाँ पर इंसेक्ट वाली जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व नहीं हुई। इंडियाज ग्लोबल रैंक जो कॉटन प्रोडक्शन की है वो यहाँ पर 36 है। अच्छा, इंडिया में सबसे ज़्यादा कौन सा स्टेट करता है? महाराष्ट्र, और दूसरे नंबर पर यहाँ पर करता है Gujarat. Despite heavy fertilizer use, irrigation chemicals and BT cotton uses, ठीक है, मतलब हम लोग इतना सारा फर्टिलाइजर भी यूज़ करते हैं, इरिगेशन भी ठीक है हमारे यहाँ पर, केमिकल, बीटी कॉटन, ये सब चीज़ें यूज़ करते हैं, फिर भी हमारे यहाँ पर जो प्रोडक्शन में रैंकिंग है वो 36 है।
This is below the national average of some resource poor African countries that don't have BT hybrids और गुड एक्सेस टू इनपुट्स। मतलब आप ये कह सकते हैं कि बहुत अच्छे उनके पास इनपुट्स नहीं है, ना तो बीटी कॉटन वाला है कॉन्सेप्ट, फिर भी उनके यहाँ पर जो है जो प्रोडक्शन यहाँ पर हो रहा है वो अच्छा है और इंडिया उनसे भी नीचे है। The cost of ignoring desi varieties for decades has been high for India. मतलब जो आपने इतना खर्चा यहाँ पर किया था इन सब चीज़ों के ऊपर, अगर आप देसी वैरायटी को ही कंटिन्यू करते तो आपको ज़्यादा यहाँ पर फायदा होते हुए देखने को मिलता। These variety resist many pest and don't present the problem faced with hybrids, ठीक है, और इस तरीके की प्रॉब्लम भी नहीं थी। रिसर्च ये भी सजेस्ट करती है that with pure line cotton varieties, high density planting and short season plants, cotton yields in India can be good and stand a better chance of withstanding the vagaries of climate change. तो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो यहाँ पर परिवर्तन हो रहे हैं, तो उसमें अगर हम यहाँ पर क्या करेंगे, ज़्यादा यहाँ पर खेती होगी, है ना, और प्योर लाइन कॉटन वेराइटीज़ के ऊपर हम अगर ध्यान देंगे और उनका जो शॉर्ट सीजन यहाँ पर प्लांट का यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर जो कॉटन की प्रोडक्शन होती है वो इंडिया में इंक्रीज होती हुई दिखाई देगी, ठीक है। तो बीटी कॉटन कभी-कभी यहाँ पर क्या होता है कि एग्रीकल्चर के ऊपर SSB में ग्रुप डिस्कशन आता है, ठीक है, जैसे मेरे लास्ट SSB में भी डिस्कशन आया था, तो वहाँ पर भी बीटी कॉटन वगैरह, बीटी ब्रिंजल वगैरह जो है उन सब चीज़ों के ऊपर हमने डिस्कशन किया था, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अगर आपके पास रहेंगी, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन रहेगी, ये क्राई प्रोटीन वगैरह के बारे में अगर आपको पता होगा तो आप एग्जामिनेशन में भी क्वेश्चन को आसानी से अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। But government backing for resource infrastructure and seed is essential to scale up desi varieties, ठीक है। मतलब अगर कोई चीज़ यहाँ पर पीछे छूट गई है और अगर आप उसको आगे लेकर आना चाहते हो तो आपको थोड़ा रिसोर्स, इंफ्रास्ट्रक्चर और सीड्स वगैरह की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी। It is time to pay attention to science and acknowledge that BT cotton has failed in India. हमको ये एक्नॉलेज करना पड़ेगा कि जो बीटी कॉटन से हम कॉटन का प्रोडक्शन यहाँ पर बढ़ाना चाह रहे थे वो भारत में फेल हो चुका है, and not enter into further misadventures with other BT crop such as brinjal और हेर्बिसाइड रेजिस्टेंस, ठीक है। तो उनमें यहाँ पर आपको क्या करना है कि इसका प्रयोग ना करें, नहीं तो वो सब जो चीज़ें हैं वो भी यहाँ पर आपको ख़राब होती हुई दिखाई देंगी। राइटर ये बात यहाँ पर कहना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा आर्टिकल था। I hope technology के ऊपर ये थोड़ा अच्छा आर्टिकल आपको देखने को मिला होगा, बायोटेक्नोलॉजी के ऊपर, है ना, बहुत दिन के बाद कोई आर्टिकल यहाँ पर आया है, है ना, तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं डिजिटल डिस्कनेक्ट के बारे में, ठीक है। तो मैंने आपको वो इलेक्शन के बारे में भी बताया था, है ना। अब यहाँ पर हम डिजिटल डिस्कनेक्ट क्या है, डिजिटल डिवाइड, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। पहली बात देखिए बोली जा रही है कि poor access to the internet in many states must be bridge urgently to help e learners, ठीक है। मतलब जो भी इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पर नहीं है, ठीक है, जैसे मध्य प्रदेश की कैपिटल में रहकर मैं ये क्लासेस यहाँ पर कंडक्ट करता हूँ, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ पर भी इंटरनेट आप ये कह सकते हो कोई इतना ज़्यादा एक्सेसिबल यहाँ पर नहीं है। अभी भी मैं कैपिटल में रहता हूँ फिर भी एक्सेसिबल नहीं है, और एक्सेसिबल अगर है भी तो उसके चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। तो पुअर एक्सेस है यहाँ पर इंटरनेट की मैनी स्टेट्स में, उसको हमको ब्रिज करने की आवश्यकता है ताकि हम ई लर्नर्स की यहाँ पर हेल्प कर सकें।
The full report of the NSO surveys of household social consumption on education in India, ठीक है, एनएसओ का ये सर्वे है, household social consumption on education in India, जुलाई 2017 से जून 2018 तक, highlight the poor state of computer and internet access in the several state. मतलब उनके पास कंप्यूटर और जो इंटरनेट एक्सेस है वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, उनकी जो स्टेट है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर ख़राब है। The disparities are glaring among different economic strata as well, है ना, मतलब अलग अलग तरीके से यहाँ पर ये वेरी करता है। Separate the privilege from the deprived remains under unbridged year after the broadband policy of 2004। सरकार यहाँ पर 2004 में पॉलिसी लेकर आएगी थी कि ब्रॉडबैंड कनेक्शन से हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबको कनेक्ट कर देंगे, है ना, भारत नेट प्रोजेक्ट वगैरह या जो फाइबर प्लान वगैरह है इनका, इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें निकल कर सामने आई थी। लेकिन फिर भी आप यहाँ पर ये कह सकते हो कि वो सब चीज़ें अभी तक पूरी फुलफिल नहीं हो गई, ठीक है, मतलब कथनी और करनी में बहुत अंतर है। It effect are painfully evident during the pandemic as student struggle to long on the online classes, ठीक है। और आज के टाइम पीरियड पर आप सभी को पता है कि स्कूल कॉलेज की जो क्लासेस हो रही हैं वो भी ऑनलाइन हो रही हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की क्लासेस भी ऑनलाइन हो रही हैं, तो इंटरनेट नहीं होगा तो बहुत सारे लोग बहुत पीछे यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। आप ये कह सकते हैं कि दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, केरला, ये तीन हमारे स्टेट हैं जहाँ पर आप ये कह सकते हो कि ओवरऑल जो इंटरनेट का यूज़ है वो 50% से ज़्यादा आपको लोग करते हुए दिखाई देंगे। 40% से ज़्यादा केवल पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड में देखने को मिलेंगे। उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, आप ये कह सकते हो यहाँ पर जो एक्सेस है इंटरनेट का और कंप्यूटर का ये बिलो 20% आपको देखने को मिलेगा। नेट एक्सेस जो है ये क्रिटिकल है, फंडामेंटल राइट है, ये भी हमको पता है, केरला हाईकोर्ट ने यहाँ पर कहा था। Considering that even where mobile phones and laptops are available, some state provide them under student welfare program, they can not be meaningfully use in its absence, ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हो कि कुछ स्टेट ने जो है स्टूडेंट वेलफेयर प्रोग्राम के तहत यहाँ पर लोगों को प्रोवाइड किया, लेकिन उसका उतना ज़्यादा पर्पज से आप यूज़ नहीं कर सकते हो, इस तरीके के लैपटॉप वहाँ पर प्रोवाइड किए गए। If net connectivity is 5% to 10% in rural Odisha, ठीक है, Madhya Pradesh, Telangana, Karnataka and West Bengal, only a slim minority can hope to do and do do any academic work. मतलब आप ये कह सकते हैं कि रूरल एरिया में तो जो है इन सभी स्टेट्स में तो और भी ज़्यादा इंटरनेट की स्थिति खराब है, तो आप ये कह सकते हैं कि कोई भी एकेडमिक वर्क उनका ऑनलाइन अब किस तरीके से होगा, ये भी थोड़ा सा सोचने की बात है। Many remote locations have reliability problems, ठीक है, एंड पावर डेफिसिट, ठीक है, बहुत सारी ऐसी भी जगह हैं जहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन किस तरीके से प्रोवाइड किया गया है, वो सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसके ऊपर भी यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम्स आ सकती हैं और पावर कट तो होते ही रहता है। Making it a challenge to keep gadget operational even offline, तो अगर यहाँ पर काम नहीं होगा और लाइट वगैरह चली जाएगी तो फिर कोई काम आपको होता हुआ नहीं दिखाई देगा। Prime Minister Modi has acknowledged that digital divide by announcing his Independence Day address that all villages would be connected with optical fibre cable in thousand days, ठीक है, तो थाउजेंड डेज में यहाँ पर हो जाएंगे, लेकिन अभी कुछ हुआ नहीं है ऐसा, है ना, कि डिजिटल डिवाइड जो है वो यहाँ पर समाप्त नहीं करी गई है। To make up for the loss time connectivity for education must be prioritized, है ना। जिस तरीके से आपको थोड़ा सा एजुकेशन लोगों को यहाँ पर एक्सेसिबल बनाना है तो उसके ऊपर थोड़ा सा हमको ध्यान देने की आवश्यकता है। मैप करना पड़ेगा सभी डिस्ट्रिक्ट की यहाँ पर, ठीक है, based on the NSO data, है ना, will help identify area where children do not, uh, do need equipment and connectivity. तो उससे आपको ये पता चलेगा जहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन बिल्कुल पहुँच ही नहीं पाया है, और उससे फिर आप उनको जो प्रॉपर इक्विपमेंट और कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर सकते हो वो सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल करवा पाओगे, तभी ये डिजिटल जो डिवाइड है ये खत्म हो पाएगा। Some companies in India have made the valuable suggestion to that their use, uh, desktop computer could be refurbished and donated. ठीक है, ये हमने आर्टिकल भी डिस्कस किया था, The Hindu में आया था ये आर्टिकल कि भाई जो कंपनीज वगैरह में यहाँ पर कंप्यूटर वगैरह यूज़ नहीं हो रहे हैं क्योंकि सब वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो लैपटॉप कल्चर जो है वो हमारे देश में बढ़ा है। तो आप यहाँ पर जो बचे हुए डेस्कटॉप हैं इनको आप डोनेट कर सकते हो। For which government need to open a program, इसके लिए प्रोग्राम स्टार्ट करना पड़ेगा। The government need to look at all possibilities and go into overdue to bridge the digital divide. ठीक है, तो जितनी भी यहाँ पर चीज़ें हो सकती हैं पॉसिबल उनके ऊपर आपको थोड़ा सा सोचना है और उसके बाद कोशिश ये करनी है कि आप यहाँ पर अच्छी तरीके से जो ये डिजिटल डिवाइड है इसको यहाँ पर ब्रिज कर सकें। ठीक है, तो ये थोड़ा सा हमको फोकस करना है, तभी जो आज की क्लासेज हैं इंटरनेट कनेक्शन है ना आजकल बहुत ज़रूरी हो गया, क्योंकि अगर वो सब नहीं होगा तो आपको बहुत सारी स्कीम्स का ही फ़ायदा यहाँ पर नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए अब अगला आर्टिकल हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे इंडिया चाइना रिलेशन के बारे में। तो इंडिया चाइना रिलेशन में आप सभी को पता है कि पैंगोंग लेक के बारे, लेक के, लेक के बारे में बात हो रही है। ठीक है, ये है आपका पैंगोंग, ठीक है, लेक, और इसमें ये नॉर्दर्न पार्ट है और एक सदर्न पार्ट है। ठीक है, ये नॉर्दर्न पार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है और नीचे जो है ये आपका सदर्न पार्ट देखने को मिलेगा। इस तरीके से ये एट फिंगर्स हैं। ठीक है, फिंगर वन, फिंगर टू, ठीक है, फिंगर थ्री और फिंगर फोर, फिंगर फाइव, है ना। तो ये एट फिंगर हैं। तो तीन ये वन टू थ्री जो है ये इंडिया के कंट्रोल में है और जो ये रेड वाला पार्ट है ये आपको चाइना के कंट्रोल में देखने को मिलेगा। ठीक है, अभी जो बीच में इशू है ना वो इन दोनों के बीच में है। तो चाइना ये कोशिश कर रहा है कि इसके अंदर यहाँ पर आने की कोशिश यहाँ पर कर रहा है, तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है, है ना, और इसकी वजह से इतना लंबा जो डिस्प्यूट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। ठीक है, अब एक बार मैं और आपको दिखाता हूँ। तो ये जो पर्टिकुलर रीजन यहाँ पर मैंने अभी आपको दिखाया ये कहाँ पर लाई करता है, ये जो एल ए सी वाला इलाका है, जो लद्दाख वाला है, वहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा। मतलब जिसमें अगर हम चाइना से बात करेंगे तो चाइना के हमारे तीन एरिया से यहाँ पर डिस्प्यूट है। ठीक है, पहला जो है वो है वेस्टर्न सेक्टर जिसमें one five seven zero kilometre हमारा जो बाउंड्री लाइन है वो डिस्प्यूटेड है। ठीक है, ईस्टर्न सेक्टर में जो है वो भी वन थ्री टू फाइव और सेंट्रल सेक्टर में फाइव फोर फाइव। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब इसमें कुछ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मैं आपको बताता हूँ कि ये वाला जो पूरा का पूरा एरिया है, ठीक है, ये वाला जो एरिया है यहाँ पर, ठीक है, ये क्या है, ये अक्साई चीन आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये है आपका अक्साई चीन वाला इलाका।
अब यहाँ पर क्या है कि दो लाइंस हैं। पहली लाइन कौन सी है, ये है आपकी जॉनसन लाइन, ठीक है। जॉनसन लाइन कौन सी वाली है, ये है ब्लू वाली। तो इंडिया ये बोलता है कि ये जो जॉनसन लाइन है ये क्या है, ये हमारी है, ठीक है। इसके बेसिस पे यहाँ पर बाउंड्री जो है वो डिवाइड करी गई है, जो भी लेटेस्ट यहाँ पर पहले के ज़माने में सर्वे वगैरह हुई है उसके बेसिस पे ही है। चाइना इस बात को मानता नहीं है, क्योंकि चाइना अगर इस बात को मान देगा तो ये जो पूरा का पूरा यहाँ पर इनका अक्साई चीन वाला इलाका है ना, वो यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि वो तो उनके कंट्रोल में है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैककार्टनी एंड मैकडोनल्ड लाइन के बारे में बात करी गई है, ठीक है। मैककार्टनी और मैकडोनल्ड लाइन जो है वो ये वाली लाइन है, ठीक है। ये वाली लाइन जो है इसको यहाँ पर चाइना बोलता है कि हम इस लाइन को यहाँ पर मानेंगे, ठीक है। लेकिन अब आप एक चीज़ यहाँ पर ये देखिए कि अगर हम यहाँ पर इस वाले के बारे में बात करें, ठीक है, मतलब अगर हम यहाँ पर जो चीज़ है इसके बारे में अगर हम यहाँ पर सोचें तो ये क्या है, ये है आपका काराकोरम पास, ठीक है। तो काराकोरम पास आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब उसके बाद यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो ये एलएसी है, ठीक है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है उसके बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ये एलएसी है, ठीक है। अब यहाँ पर चाइना जो है, चाइना तो इस वाले के बारे में बात कर रहा है, लेकिन अभी जो स्थिति है वो ये हो गई कि चाइना इस लाइन के भी आगे आने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। चाइना जो है वो क्या कर रहा है भाई, वो इस लाइन के भी आगे आने की यहाँ पर कोशिश कर रहा है, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हो कि ये जो इंडिया ये क्लेम करता है एलएसी, ठीक है, कि ये एलएसी है, चाइना ये क्लेम करता है कि ये एलएसी है, है ना, इसमें भी दिक्कतें हैं। लेकिन अब तो यहाँ पर क्या है कि चाइना इसके आगे भी यहाँ पर आने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर गलवान रिवर है जो श्योक रिवर से यहाँ पर मिलती है। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ था जिसको बोलते हैं दौलत बेग ओल्डी रोड, ठीक है। इसका मैप मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये लेह यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ये दरबुक, ठीक है। दरबुक से लेकर दौलत बेग ओल्डी वाला जो इलाका है, है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर लोकेशन है। तो इंडिया ने यहाँ पर एक ये रोड वगैरह बनाई है। तो चाइना बेसिकली जब से ये पूरा डेवलपमेंट हुआ ना तब से ही बहुत ज़्यादा परेशान है, है ना। और वो ये कहता है कि भाई हम यहाँ पर ये करना चाहते हैं कि डोमिनेट यहाँ पर करना चाहते हैं, और इस तरीके की जो पूरे के पूरे इवेंट अभी आपको देखने को मिले हैं इसका रीज़न यही है, है ना, कि अब ये थोड़ा ज्योग्राफिकल लोकेशंस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, और ये इंपॉर्टेंट जो भी यहाँ पर मैंने आपको लाइंस के बारे में बताया है इनके बारे में ध्यान रखना है। ये दौलत बेग ओल्डी जो यहाँ पर रोड है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये सब चीज़ें आपकी एग्जामिनेशन में आपकी बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट मैं आपको बताता हूँ कि एक ट्रीटी ऑफ अमृतसर जो है वो 1846 में यहाँ पर साइन हुई। ब्रिटिश ने यहाँ पर क्या किया, ग्रांटेड गुलाब सिंह, ठीक है, Kashmir without specifying its eastern eastern boundary in Aksai Chin. उन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया कि जो गुलाब सिंह है, है ना, जैसे हम लोग यहाँ पर ये देखते हैं ना जम्मू एंड कश्मीर राइफल्स, तो ये सब जो चीज़ें हैं गुलाब सिंह जी के नेतृत्व में यहाँ पर थी, और उसको बाद में फिर हमने यहाँ पर इंडियन आर्मी में उसका विलय कर लिया। तो यहाँ पर मेरा मेन जो बात बताने का मोटिव है वो ये है कि भाई ट्रीटी ऑफ अमृतसर हुई 1846 में, गुलाब सिंह जी को ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर दे दिया, पैसे देने पड़े थे उसके लिए। और उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि उन्होंने अक्साई चीन की जो ईस्टर्न बाउंड्री थी वो यहाँ पर स्पेसिफाई नहीं करी थी।
और इस ट्रीटी का आर्टिकल 2 ये कहता है कि the boundary was to be defined by a separate engagement after survey. मतलब इसके बाद यहाँ पर सर्वे होंगे और उसके बाद बाउंड्रीज वगैरह जो हैं वो यहाँ पर डिफाइन होंगी। तो एक सर्वे हुआ, उसके बेसिस पे यहाँ पर ये जो जॉनसन लाइन है इसको यहाँ पर बता दिया गया कि जॉनसन लाइन आप देख लीजिए, ये जॉनसन लाइन एक सर्वे ने बताया और एक जिसने ये मैकार्टनी और जो मैकडोनल्ड लाइन है वो यहाँ पर बताया। तो ये अलग-अलग सर्वे के बेसिस पे यहाँ पर आर्टिकल नंबर 2 में दिया गया है। तो ट्रीटी ऑफ अमृतसर भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि इन सब चीज़ों के बाद भी massive Chinese buildup on north bank of Pangong lake, ठीक है, सदर्न बैंक पे जो वाला रीजन है, ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि जैसे इसमें अगर हम यहाँ पर और आगे नीचे की तरफ अगर यहाँ पर हम बात करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको ब्लैक डॉग पोस्ट देखने को मिलेगी, ठीक है, सदर्न वाले पार्ट में, ठीक है, सदर्न वाला जो पार्ट है इसमें ये ब्लैक डॉग, अ, जो आपको पोस्ट है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। और उसके नीचे अगर हम यहाँ पर आएँगे तो यहाँ पर हमको चुसुल वैली यहाँ पर देखने को मिलेगी, चुसुल वैली, ठीक है, जो चुसुल वैली है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये सदर्न साइड में है और ब्लैक डॉग जो पोस्ट है उस पर इंडिया ने यहाँ पर अभी कब्जा जमा लिया है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको ज्योग्राफी यहाँ पर थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब इसमें देखते हैं कि जो massive Chinese buildup on north bank of Pangong lake, Pangong lake की जो नॉर्थ साइड में है वहां पर चाइना जो है वो बहुत बुरी तरीके से यहाँ पर तैयारी कर रहा है। The ongoing border crisis with China calls for a strategic, ठीक है, ये तो जो मैंने आपको बताया ना ये पूरा इशू बता दिया, ठीक है, ये इशू के बारे में हमने डिस्कशन कर लिया है। अब जो इसमें यहाँ पर हमें अपना जो डॉक्ट्रिन जो यहाँ पर चेंज करना चाहिए उसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। The ongoing border crisis with China calls for a strategic shift from punitive relation, uh, retaliation to prevent, prevention, ठीक है। तो जो प्यूनिटिव यहाँ पर रिटेलिएशन होता है कि वो कुछ करते हैं तो हम यहाँ पर कुछ करते हैं, उसकी वजह से हमको यहाँ पर अब थोड़ा प्रिवेंशन की तरफ यहाँ पर शिफ्ट होना पड़ेगा। Over 4 month ago the Chinese army entered territory that India has long considered its own, मतलब उस टेरिटरी में यहाँ पर ये एंटर कर गए जिसको इंडिया अपना यहाँ पर समझता था। In effect the multiple incursions have changed the line of actual control and India has lost territory at least for the time being, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि अभी तो उसने यहाँ पर थोड़ा सा जो टेरिटरी है उसका यहाँ पर नुकसान हुआ है। In part it was failure of the warning intelligence system, इसमें ये कह सकते हैं कि जो यहाँ पर इंटेलिजेंस सिस्टम है उसका भी फेलियर यहाँ पर कहा जा रहा है, है ना। Either Indian intelligence services did not collect sufficient data of Chinese intention and early moves और they did not interpret it correctly, या तो उनको पता नहीं चल पाया कि इस तरीके की कुछ मूवमेंट होने वाली है, या तो आप उसको यहाँ पर इंटरप्रेट नहीं कर पाए। और their policy and military, uh, customers, ठीक है, fail to take the warning seriously, है ना। और अगर मान लीजिए कि कोई अगर वार्निंग यहाँ पर आई थी, आपको पता चला था तो आपने उसको सीरियसली नहीं लिया, इसको में भी आप हो सकते हैं कि यहाँ पर जो फेल हो गए हैं। Uh, wherever the fault lay the system, ठीक है, अपेरेंटली फेल्ड। आप ये कह सकते हैं अब गलती कुछ भी हो लेकिन ये पूरा का पूरा जो सिस्टम था वो यहाँ पर फेल होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। In part however the problem also lay in the army's, uh, army's concept for defending the country's border, ठीक है, मतलब आर्मी का जो कॉन्सेप्ट, uh, कॉन्सेप्ट है डिफेंडिंग यहाँ पर बॉर्डर को डिफेंड करना, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पर बात करी गई। तो थोड़ा सा इन्होंने क्रिटिसाइज यहाँ पर किया है, बट ये बात ध्यान रखना आप, है ना, कि SSB Interview में ये सब चीज़ें आप यहाँ पर नहीं बोलेंगे, क्योंकि आर्मी में जो भी यहाँ पर होता है, इवन जनरल है ना, आप लेफ्टिनेंट हो, सिपाही हो या जनरल हो, you all are following the rules, ठीक है। हम सभी लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो भी हमारे सीनियर से, हमारी अथॉरिटी से ऑर्डर्स आते हैं उनको हम यहाँ पर फॉलो करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कुछ चीज़ें देखने को मिल रही हैं, इसका मतलब है कि जो अथॉरिटी है, है ना, उसमें कहीं ना कहीं कुछ कमी आपको देखने को मिल रही है। नहीं तो हमारे फौजी भाई जो हैं उनमें कोई कमियाँ नहीं है। ये जो ऑर्डर्स यहाँ पर ऊपर निकल कर सामने आते हैं उसमें क्लियरिटी ना होने की वजह से यहाँ पर कुछ चीज़ें जो हैं वो गलत तरीके से निकल कर सामने आती हैं, ठीक है। It is as the current crisis shows simply not postured और prepared for the type of security threat China present, ठीक है। मतलब हम यहाँ पर तैयार नहीं है जिस तरीके की सिक्योरिटी थ्रेट चाइना हमारे लिए प्रेजेंट कर सकता है। The army prevailing doctrine is design to deter and defend against major, uh, conventional invasion, ठीक है। हम यहाँ पर क्या करना है, डिटर करना और डिफेंड करना, ये चीज़ें हैं, हम अटैक यहाँ पर नहीं करते हैं, ये बात है। तो इंडिया की तो नो फर्स्ट अटैक वाली न्यूक्लियर पॉलिसी है, है ना, और हमने कभी किसी कंट्री के ऊपर पहले अटैक नहीं किया। This determine how the army is organise, what equipment it operates and where it is deployed. मतलब इसका मतलब ये है कि अगर हम इस, इतना कुछ होने जाने के बाद भी बहुत शांति के तरीके से यहाँ पर चीज़ों को टैकल करेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि हम अपने आप को कमज़ोर दिखा रहे हैं उनसे कि भाई हमारी मिलिट्री, हमारे जो इक्विपमेंट्स हैं वो चाइना से कमज़ोर हैं, है ना, ये दिखाने की कोशिश हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगली बात यहाँ पर देखिए बोली जा रही है कि the army expect to win war against Pakistan और चाइना, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि चाहे, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर जो मेन बात है वो ये है कि भाई आज के टाइम पीरियड पर आपको ये समझना है कि आर्मी किस तरीके से ऑर्गेनाइज है। तो अगर हम पाकिस्तान के साथ हैं तो पाकिस्तान को तो हम हरा के आ जाते हैं, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर क्या है कि जो चाइना के साथ होता है तो अलग तरीके की टैक्टिक्स यहाँ पर फॉलो करने लगते हैं, है ना। तो हमको दोनों जगह पर यहाँ पर जीतना है। Indian forces were under strict instruction from New Delhi that any aggressive response must be avoided as it would be inflame the situation, है ना। कोई भी अगर यहाँ पर रिस्पॉन्स ऐसा आता है एग्रेसिव, वो आपको थोड़ा अवॉइड करना है, नहीं तो सिचुएशन और ख़राब यहाँ पर हो सकती है। It is now clear that national security leadership and the army miscalculated, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि जो चीज़ें दोनों के बीच में बहुत बैलेंस के साथ देखने को मिलनी चाहिए, है ना, वो चीज़ें यहाँ पर अच्छी तरीके से नहीं हो रही हैं। तो बेसिकली यहाँ पर पर्पस ये है कि क्या है कि मोराल जो है सोल्जर्स का, है ना, ये बहुत हाई होना चाहिए। तो अगर इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर होती रहेंगी और बार-बार हम यहाँ पर केवल वो बार-बार हमारे टेरिटरी में घुसने की कोशिश करेंगे और बहुत शांति के साथ हम इसको आगे बढ़ाएंगे, तब फिर कुछ यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगने की बात यहाँ पर हो रही है। Taking strident offensive action now amid heavily militarized crisis may be hazardous because it carries new risk of unintended, ठीक है, एस्केलेशन। तो अनइंटेंडेड जो यहाँ पर एस्केलेशन है, ठीक है, उनके बारे में ये बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई अगर हम यहाँ पर एक्शन लेंगे तब यहाँ पर कह सकते हैं कि चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर नॉर्मल होंगी।
अगली बात बोली जा रही है कि the challenge for India is to learn the right lessons and to be alert to similar tactics in other regions like, ठीक है, द इंडियन ओशन। अगर इस तरीके की कोई और टैक्टिक यहाँ पर फॉलो होती है किसी दूसरे रीजन में तो उसके लिए भी हमको यहाँ पर प्रिपेयर होना चाहिए और जो भी यहाँ पर गलतियाँ हुई हैं उनको आप इंप्लीमेंट करिए, उनको सुधार करिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है। तो न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पे भी वही चाइना वगैरह के न्यूज़ जो हैं वही सब चीज़ें आपको बताई गई हैं। आज के आर्टिकल्स में वो ऑलरेडी हम यहाँ पर चीज़ें कवर कर चुके हैं। तो ये था आज का हमारा The Hindu Analysis. I hope आपको ये सेशन यहाँ पर अच्छा लगा होगा और आपने कई इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर सीखी होंगी इस The HinduAnalysis में, जो कि आपके इंटरव्यू और रिटन एग्जामिनेशन में आपकी बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। और जो लोग यहाँ पर हमारे Defence Master App पर जुड़े हुए हैं उनको मैं यहाँ पर इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि अगली जो हमारी क्लास होगी वो Defence Master App पर होगी, है ना। जो भी क्लासेस आगे होने वाली है वो Defence Master App पर होगी और नेक्स्ट क्लास जो होगी वो आपकी होगी, अ, 1:15 पर, और 1:15 पर जो क्लास होगी वो होगी हमारी मिडिवल हिस्ट्री में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं विजयनगर एम्पायर एंड बहमनी किंगडम, ठीक है। Vijayanagar empire and Bahmani kingdom Defence Master App के जो हमारा हिस्ट्री वाला बैच है उसमें यहाँ पर क्लासेस होने वाली हैं, ठीक है। सो गाइज ये था आज का हमारा सेशन। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। थैंक यू सो मच, जय हिंद।